मुम्रा के समराट नगर में वहा दर्दनाख हादसा इमारत की छटी मंजिल से गिर कर युवक की हुई मौत प्रहाटाइम्स की नूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना बोलें मुम्रा के समराट नगर में एक इमारत की छटवी मंजिल की टेरिस से गिर कर युवक की दर्दनाख मौत हो गई है हादसा कल यानी की सोलह जुलाई की रात करीम नौ बजे से दस बजे के आसपास में हुई है ऐसी जानकारी मिल लई है कि युवक का नाम राहुल बगड़े है जो करनाटक के उमनाबाद के पास एंजोली खेडी गाउं का रहने वाला था जो अपने नानी शांता अक्का के घर समराट नगर केवियन बिल्डिंग के पहले मंजिले पर रहता था बताया जा रहा है कि नानी के घर करनाटक से लॉकडाउन के पहले आया था और अपने माबाप का इकलोता बेटा था युवक पहले मंजिले पर रहता था और रात के समय युवक यानि कि राहुल क्या करने के लिए टेरिस पर गया था ये जानकारी साफ नहीं हो पाई है जग भी कहा जाता है उसमें से राहुल छटवी मंजिले से सीधा नीचे जमीन पर आकर गिरा और उसकी दर्दनाक मौत हो गई कैसे गिरा राहुल ये सबसे बड़ा सवाल अभी भी बना हुआ है क्या उस वक्त राहुल के साथ कोई था या फिर राहुल अकेले था हो सकता है कि राहुल उस दिवाल पर चढ़ा हो और पैर फिसलने से सीधा छटी मंजिल से नीचे जमीन पर जागिरा हो आखिर बीस वर्षिये नोजवान की मौत इमारत से गिरने से कैसे हुई है हलाकि हमसे परिवार के किसी भी सदस्य से बातचीत नहीं हुई है मगर जो इमारत के रहने वाले लोग हैं और अस्थानिय लोगों ने बताया है कि परिवार के लोग शव लेकर करनाटक अपने गाउं चले गए हैं सभी असमंजस में हैं कि रात के समय राहुल टेरिस पर क्या करने गया था और कैसे उसकी गिरकर मौत हुई है सही जानकारी किसी के पास नहीं है राहुल बगड की मौत से इलाके के लोग काफी सोच में हैं कि एक नौजवान की अचानक मौत हो गई वो भी इमारत की छटी मंजिल से गिर कर तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहें प्रहाँ टेम